हम हैं सूखे हुए तालाब पे बैठे हुए हंस, जो ताल्लुक को निभाते हुए मर जाते हैं। ये मोहब्बत की कहानी नहीं मरती, लेकिन लोग किरदार निभाते हुए मर जाते हैं। आज का मुशायरा और ये कवि सम्मेलन भी मोहब्बतों की एक कहानी मोहब्बतों के शायर के नाम लिख रहा है। तो आइए इसको आगे बढ़ाएं। पाबंदी शायर के अपने मिजाज तक रह गई, अब शायर जाने और आप जाने। मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ अपने भाई और मुशायरों के बहुत ही अलबेले मिजाज के शायर, बहुत ही खूबसूरत एहसास के शायर जनाब Hasan Kazmi से। Hasan Kazmi मीडिया के एक बहुत अहम ओहदे पर फाइज हैं, बहुत अच्छे शायर हैं। इनके बारे में मैंने पहले कभी कहा था, जब ये टीवी पर ख़बरें सुनाते थे, कि जब ये टीवी पर ख़बरें पढ़ते हैं तो महबूब का चेहरा बन जाता है, और मुशायरे में गज़ल सुनाते हैं तो हालात हाज़रा पर तबसरा हो जाता है। तो मैं गुजारिश करता हूँ जनाब Hasan Kazmi से तशरीफ़ लाएँ और अपनी गुनगुनाहटों से वो भी इस मुशायरे में ज़िंदगी पैदा फरमाएँ।
मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, ये हम सब की खुशनसीबी है कि बेकल साहब के साथ हम सब बैठे हुए हैं और हमारी खुशनसीबी ये है कि हम बेकल साहब के कदमों पर बैठ के हमने शायरी का सफ़र शुरू किया और आप तक पहुँचे हैं। वक्त बहुत कम है, मैं सिर्फ एक मतला और दो शेर पढ़ के इजाज़त चाहूँगा।
नहीं, एक मतलब दो शेर।
मुलाज़ फरमाइएगा। मैं इस वक्त ख़वातीन की तादाद भी काफ़ी है, मैं एक मतला और तीन शेर उन्हीं की नज़र कर रहा हूँ। मुलाज़ फरमाइएगा आप सब की तरफ से। KP Mishra साहब बैठे हुए हमारे करम फरमा, मुलाज़ फरमाइएगा, मतलब आप सबके हवाले से। नील गगन पर, नील गगन पर सुनते तो हैं, नील गगन पर सुनते तो हैं, कुदरत रहती है।
क्या कहना है, क्या कहना है?
नील गगन पर सुनते तो हैं, कुदरत रहती है, लेकिन माँ के पाँव के नीचे, लेकिन माँ के पाँव के नीचे जन्नत रहती है।
वाह वाह
नील गगन पर सुनते तो हैं, कुदरत रहती है।
वाह
शेर समाप्त है। रूखी सूखी खाकर पूरा कुनबा पलता है, रूखी सूखी खाकर पूरा कुनबा पलता है।
वाह वाह वाह
माँ रहती है जब तक घर में बरकत रहती है, माँ रहती है जब तक घर में बरकत रहती है।
वाह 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 बरकत,
लेकिन माँ के पाँव के नीचे जन्नत रहती है। नील गगन पर सुनते तो हैं, कुदरत रहती है। आखिरी शेर। उन आँखों में चांद सितारे सूरज सब फीके, उन आँखों में चांद सितारे सूरज सब फीके, जिन आँखों में अपनी माँ की सूरत रहती,
वाह वाह वाह
जिन आँखों उन आँखों में चांद सितारे सूरज सब फीके, जिन आँखों में अपनी माँ की सूरत रहती है।
वाह वाह
लेकिन माँ के पाँव के नीचे जन्नत रहती है। नील गगन पर सुनते तो है, कुदरत रहती है। बहुत बहुत।
वाह वाह। बहुत ही खूबसूरत एहसास के शायर जनाब Hasan Kazmi अपनी गज़ल गुनगुना रहे थे और एक मुक़द्दस रिश्ते की अज़मत बयान कर रहे थे जनाब Hasan Kazmi.